हलो फ्रेंड्स वेलकम टू हॉरर लेंड तो दोस्तों आप लोगों की काफर रिक्वेस्ट और हुमन सेंटिपीड पार्ट टू के अच्छे रिव्यू के बाद फाइनली हाजिर है यूमन सेंटिपीड का फूल सेक्वेंस यानि की पार्ट थ्री तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि सेंटिपीड मूवी के कई करेक्टर्स आपको इस मूवी में देखने को मिलेंगे लेकिन इस मूवी का बाकी पार्ट से कोई कनेक्शन नहीं है तो आप बिल्कुल कन्फ्यूज मत होईएगा और सबसे पहले आप हमारे चैनल को करके बेल नोटिफिकेशन ओन कर लीजिए ताकि आप कोई भी वीडियो मिस नहीं कर पाए और अगर आपने सेंटिपीड मूवी सीरीज के बाकी वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप पहले हुने देख लीजिए ताकि आप मूवी की स्टोरी लाइन और केरेक्टर से कर चुका था और यह मूवी एक टीवी में चल रही थी मतलब यह था कि यूमन सेंटिपीड वन की ही तरह यह भी एक मूवी ही थी जिसे की टॉम सिक्स द्वारा डारेक्ट किया गया था जो की इस मूवी के असली डारेक्टर भी है यहां बटलर नाम का एक व्यक्ति अपने बॉस को यूमन सेंटिपीड मूवी दिखा रहा था और इस मूवी में बटलर का रोल पार्ट वाले मार्टिन नहीं किया है और उसके बॉस जिसका नाम की बिल बॉस था यह यूमन सेंटिपीड वन के प्रोफेसर जोसेफ हैटर ही है इस मूवी में बिल बॉस एक जेल के व जेल में केदियों को संभाल नहीं पाता था इसलिए जेल के केदी बिल की बिलकुल भी रिस्पेक्ट नहीं करते थे और बिल उन केदियों पर अपना डर बनाया रखने के लिए उन पर काफी वाइलेंस और अत्याचार करता था बिल की सेकरेटरी डेजी उससे कहती है कि उसे सेंटिपीड मुवी काफी पसंद आई लेकिन बिल उसे बुरी तरह डाड़ता है और उसके साथ गंदी हरकत करता है और उसे वहाँ से जाने को कहता है कि तभी बिल की डेस्क का फोन बचता है और उसे पता चलता है कि एक केदी जेल के आफिसर पर हमला कर दिया है जिसके जाज करने के लिए बिल लोकापेरिया में जाता है और रास्ते में अकाउंटेंड बटलर बिल को ये बताता है कि उनके अकाउंड में ज्यादा पेसे नहीं है और अगर यहां के कैदी ऐसे ही वाइलेंस फिलाते रहें तो उनका पहिंदी भद्धी गाल्या देते हैं जिससे कि वह सारा गुस्ता उस केदी पर निकालता है जिसने की ऑफिसर को गैल किया था और वह उस केदी का हाथ opposite direction में मोडता है जिससे कि उसका हाथ तूड़ जाता है और उसकी कौनी की हड़ी बाहर आ जाती है और वह केदी दर्द क मारें जोर जोर से चिलाता है और बाकी के केदी फिर से बिल को काफी गालिया देने लगते हैं बिल अपने ऑफिस में आ जाता है और अपनी बेज़्ज़ती के कारण काफी परेशान होता है वो केद्यों को टॉर्चर करने के लिए नए नए तरीके सोचता है जैसे कि उन्हें दर्वासा नौक होता है और डेजी एक पारसल लेकर आती है जो कि बिल ने अफरीका से मंगवाया था उस पारसल में एक ऐसी चीज थी जिससे खाने के बाद बिल के शरीर को ताकत मिलती और इस चीज का नाम सुनकर वीवर्स काफी शोक हो जाएंगे कि तभी बिल का फोन बच कुशिश की और बाद में बिल उसका पता लगवा कर उसे पकड़ लेता है और उसके मूँ पर कपड़ा रखकर तीन बाल्टिया खुलता हुआ गर्म पानी उसके चेहरे पर डालता है जिससे कि उसके चेहरे की सारी चिम्लिक पिगल कर उस कपड़े में चिपक जाती है और जब इसकी खबर टेकससी गवर्मेंट को मिलती है तो बिल की जेल में गवर्नर हरक्स आते हैं और बिल को धमकी देकर जाते हैं कि जल्दी सब कुछ ठीक हो जाना चाहिए और वो दो हाफते बाद वापस चेक करने आएगा और अगर बिल का वाइलेंस कम नहीं हुआ तो वो में से एक कैदी को चुनता है फिर बिल अपनी फ्रस्टेशन निकालने के लिए उस कैदी को अंदर लौक अप में लाता है और एक तेज धारदार चाकू को गर्म करके उस कैदी के शरीर में गुसा कर महां से कुछ पार्ट्स निकाल लेता है और उसे लंच के लिए पकवान गर्म पानी डलवाया था और उसका जला हुआ चेहरा देखने के लिए बिल उसके चेहरे की पट्टी खीश लेता है जिससे कि उस केदी के चंबडी फीर से खिच जाती है और उसे काफी दर्द होता है क्योंकि उसके चंबडी के साथ साथ उसके चेहरे का माज भी खिच जा और हमें बिल के अंदर का एक शेतानी दरिंदा साफ देखने को मिलता है जब शाम हो जाती है तो बिल अपने ऑफिस में बटलर से बाते करता है कि कैसे केद्यों को और टॉर्चर किया जाए जिससे कि वो सभी बिल से डरें और बटलर को अपने दिमाग में चल रहे एक खतरना काईडिया को बिल के सामने प्रेजर्ण करने का मोका मिल जाता है बटलर बिल से कहता है कि क्यों न ला हम केद्यों को युमन सेंटिपीड मुवी की ही तरह बड़े सेंटिपीड में बदल दे उनके होटों को एक रहाए centuries से फिल दिया जाए जिससे होगा यह कि आगे से कोई पीडि किसी भी तरीके का वैलेंस नहीं कर पाएगा और उनके काफी पैसे कही जगे से बच जाएंगे जैसे कि उनका खाने का खर्चा और उनका मेडिकल ट्रीटमेंट वगेरा वगेरा लेकिन जो सबसे बड़ा फायदा होगा वो ये होगा कि सभी केदी अपने गुटने पर रहेंगे और बिल को रिस्पेक्ट करेंगे लेकिन बिल को ये आइडिया पसंद नहीं आता और वो बटलर की काफी बेच जती करके उसे वहां से जाने को कहता है बिल जेल में हो रही अपने डिस्रिस्पेक्ट से काफी परेशान था वो रात में काफी शराब पीता है और उससे सपना आता है कि जेल के सभी कैदी ने उस पर हमला कर दिया है और जेल के सभी कैदी मिलकर बिल से उनके साथ हो रहे वाइल एक उसमेंट फिक्स करवाता है और जल्दी टॉम सिक्स भी बील से मिलने उसकी जेल में आ जाता है बील अपनी जेल के डॉक्टर के साथ टॉम से मिटिंग करता है और उससे पूछता है कि क्या सच में हुमन सेंटिपीड बनाया जा सकता है जिस पर टॉम जबाब देता है कि ह यूमन सेंटिपीड इंडी कली पॉसीबल है और उसने एमिस्टरडेम के एक होस्पिर में बात की है जहां पर यूमन सेंटिपीड बनाया जा सकता है फिर टॉम ओप्रेशन रिपोर्ट बिल और उसके डॉक्टर को दिखाता है जिससे वो डॉक्टर कहता है कि ये medically possible है लेकिं infection का risk जरूर है और सभी केदियों को जरूरी vitamins और nutrition के ingestion दिये जाए तो ये 100% possible है और इससे सुनकर Bill तुरंत इस operation के लिए ready हो जाता है और तभी बटलर बीच में बोल पड़ता है कि वो ये सोच रहा है कि केदियों के दात ना निकाले जाए और एक tube को उनके मुव में डाला जाए ताकि उसके आगे वाले का waste material सीधा उसके पेट में जाए और होटों को धागे से सीला जाए फिर उनके घुटनों के लिगामेंट्स को निकालने के बज़ाए वहाँ injection लगाकर उन्हें temporary paralyzed कर दिया जाए और उनके hips की चमडी को ना उदेड कर एक leather step लगाया जाए ताकि जब केज्यों को छोड़ा जाएगा तो उनके उपर कोई भी निशान नहीं होंगे जिसका डाइगरमों सभी को बताता है और Bill Centipede वाले idea पर राजी हो जाता है टॉम बिल से कहता है कि वो उसका human centipede वाला concept रख सकते हैं लेकिन एक शरत पर कि जब भी वो operation perform होगा टॉम उसे अपनी आखों से देखना चाहेगा और बिल टॉम को ही operation इंचार्ज बना देता है फिर अपने doctor से कहता है कि दुनिया भ human centipede movie दिखाई जाए उसके बाद वो सभी के साथ होने वाले इस operation को announce करेगा ताकि बिल का कौफ उनके जहन में बेट जाए लेकिन जब वो ऐसा करता है तो सभी केदी डर जाते हैं और बिल पर ही हमला कर बेटते हैं और बिल को महां से अपनी जान बचा कर भागना पड़त है सभी केदी बिल के ऑफिस में घूस जाते हैं लेकिन बिल वहां से भाग कर बार पेड़ के नीचे बेट जाता है और इधर रेस्क्यू टीम के आने से पहले गुसाई केदी डेजी पर हमला कर देते हैं और उसे बूरी तरीके से गायल कर देते हैं फिर कुछ समय बाद सभी केदियों पर वार करके उन्हें बिवोश कर देता है और हीमन सेंटिपीट के लिए अनौंस करता है लेकिन डॉक्टर के अनुसार कुछ ऐसे पेशेंट्स भी थे जो की सेंटिपीड में फिट नहीं होते थे और डॉक्टर बिल को उन्हें चेक करने के लिए बुलवात है और सारे इसे लोगों को मारता जाता है जो की युएन सेंटिपीड में फिट नहीं होते अब ऑल्मोस्ट सेंटिपीड वाले ऑपरेशन की तैयरी हो चुकी थी और अपनी शर्त के अनुसार टॉम वहां आ जाता है और हुमन सेंटिपीड का आपरेशन को अपनी आखों के सामने देखता है जो की काफे दिल देला देने वाला नजारा था फिर बिल उसे कुछ और दिखाता है जो की सेंटिपीट से बढ़कर भी होने वाला था जहां कुछ केजियों के उनकी जिल्ला हालत में उनके हाथ और पेर को उनकी बॉड़ी से काटा जा रहा था जिसे देखक टॉम को उल्टिया होने लगती है और कुछ ही दिनों में अब तक का सबसे बड़ा यूमन सेंटिपीट बन जाता है और तभी वहाँ गवर्नर हक्स बिल की जेल में हो रहे वाइलेंस को चेक करने के लियाते हैं लेकिन बिल उन्हें अपना यूमन सेंटिपीट दिखाता है ज जिसे कि उन्हें ज्यादा खाने की जरूरत नहीं पड़ेगी और उन्हें समालना भी नहीं पड़ेगा और यह सभी अपनी सारी जिंदगी में कोई भी क्राइम नहीं करेंगे कि तभी बटलर देखता है कि सेंटिपीट के बीचों बीच बिल की सेक्रेटरी डेजी को भी सि पनाई गई थी और यह वही केदी थे जिनके हाथ और पेर काट दिया गए थे और उन्हें एक बिना हाथ पेर वाले सेंटिपीड में तबदिल कर दिया गया था फिर बिल गवर्नर को यह भी बताता है कि जिन केदियों की सजा पूरी हो जाएगी उन्हें सेंटिपीड से करके वहां से जाने लगता है और गुस्से में बिल जेल के डॉक्टर और बटलर को मार कर अपने बनाय सेंटिपीट पर खुश होता है कि तभी गवर्नर हक्स फिर आता है और वो बिल से कहता है कि उसका आइडिया काफी अच्छा है और इसी के साथ यह मुवी यहीं पर खत्म हो जाती है तो दोस्तों वेसे तो मैं आपको युमन सेंटिपीट के पार्ट 3 को देखने के सला बिलकुल भी नहीं दूँगा क्योंकि यह मुवी युमन सेंटिपीट का सबसे खराब पार्ट है जिसकी स्टोरी तो बेहुदा है ही साती साथ इसका डारेक्शन भी काफी बे लेगा क्योंकि और भी वीडियो जल्दी ही आने वाले हैं